दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है RD Education. दोस्तों, एक बार फिर हम आपके लिए एक नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से है, यानी कि बीईएल की तरफ से है। दोस्तों, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने 63 प्रोजेक्ट इंजीनियर और ट्रेनिंग इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी की अधिसूचना जारी की है और इस वैकेंसी में आप 21 मार्च 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इस वैकेंसी की लास्ट डेट 6 अप्रैल 2022 है। तो क्या है इस वैकेंसी की पूरी डिटेल, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें। सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि बीईएल। जॉब टाइप है central government job, job name है प्रोजेक्ट इंजीनियर और ट्रेनिंग इंजीनियर। जॉब लोकेशन है गाजियाबाद यूपी। क्वालिफिकेशन इसमें बीई, बीटेक और बीएससी मांगी गई है। टोटल वैकेंसी है 63 पदों पर। रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट 21 मार्च 2022 और इस वैकेंसी की लास्ट डेट 6 अप्रैल 2022। अप्लाई मोड इसका ऑनलाइन है। चलिए जानते हैं बाकी की डिटेल। दोस्तों, बीईएल ने प्रोजेक्ट इंजीनियर के 37 पदों पर और ट्रेनिंग इंजीनियर के 26 पदों पर वैकेंसी निकाली है। इस तरह से टोटल 63 पदों पर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने वैकेंसी निकाली है। अब जानते हैं इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए आपके पास में निम्नलिखित इंजीनियरिंग विषयों में मान्यता प्राप्त संस्थान, विश्वविद्यालय, कॉलेज से बीई, बीटेक, बीएससी इंजीनियरिंग 4 साल की होना जरूरी है और वो विषय है electronics, computer science, mechanical, civil engineering और इलेक्ट्रिकल, और साथ में 2 साल का प्रासंगिक औद्योगिक कार्य का अनुभव होना अनिवार्य है। अब जानते हैं ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए। तो ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए निम्नलिखित इंजीनियरिंग विषयों में मान्यता प्राप्त संस्थान, विश्वविद्यालय, कॉलेज से बीई, बीटेक, बीएससी 4 साल का होना जरूरी है और इनके सब्जेक्ट हैं इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस, और साथ में 1 साल का प्रासंगिक औद्योगिक कार्य का अनुभव होना अनिवार्य है। चलिए जानते हैं अब एज लिमिट के बारे में। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए मैक्सिमम एज लिमिट 32 साल इस वैकेंसी में रखी गई है और ट्रेनिंग इंजीनियर की पोस्ट के लिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए मैक्सिमम एज लिमिट 28 साल रखी गई है। चलिए जानते हैं अब आयु सीमा की छूट के बारे में। तो एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए 5 साल की छूट है, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल की और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए 10 साल की इसमें छूट दी गई है। चलिए जानते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है और ट्रेनिंग इंजीनियर की पोस्ट के लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है और S C S T P W D candidates के लिए इसमें किसी तरह की एप्लीकेशन फीस नहीं ली जाएगी। चलिए बात करते हैं सैलरी की। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट के लिए फर्स्ट साल आपको चालीस हजार रुपये सैलरी दी जाएगी।
सेकेंड साल आपको पैंतालीस हज़ार रुपये, तीसरे साल में पचास हज़ार रुपये और चौथे साल में पचपन हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। और ट्रेनिंग इंजीनियर की पोस्ट के लिए फर्स्ट ईयर में आपको तीस हज़ार रुपये, सेकेंड ईयर में पैंतीस हज़ार रुपये और थर्ड ईयर में चालीस हज़ार रुपये आपको दिए जाएंगे। Important Dates की अगर हम बात करें तो इस वैकेंसी में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है 21 मार्च 2022 से और इस वैकेंसी में आप 6 अप्रैल 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बार फिर हम आपको बता दें कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि BEL ने 63 प्रोजेक्ट इंजीनियर और ट्रेनिंग इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी की अधिसूचना जारी की है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आप इस वैकेंसी में 21 मार्च 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 6 अप्रैल 2022 है। क्वालिफिकेशन इसमें बीई, बीटेक, बीएससी का चार साल का कोर्स मांगा गया है। एप्लीकेशन फीस इसमें प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए पाँच सौ रुपये रखी गई है और ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए दो सौ रुपये। एस सी, एस टी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए किसी भी तरह की एप्लीकेशन फीस नहीं ली जाएगी।